अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ Urooj. Daily recipe में हम आपके लिए Daily Recipe लेके आते हैं और आज हम आपके लिए लेके आए हैं कॉफ़ी बनाने का तरीका। कॉफ़ी बनाने का तरीका मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर किया है, लेकिन ये तरीका थोड़ा डिफरेंट है। इसमें हम बोतल के अंदर कॉफ़ी बनाएंगे। सर्दियों के मौसम में जितना कॉफ़ी पीना हमें पसंद होता है, उतना ही ठंडे हाथों से कॉफ़ी को बीट करना हमें मुश्किल लगता है। इस तरीके से आपकी कॉफ़ी मिनटों में बीट भी हो जाएगी और बहुत ही मज़े की बनने वाली है। और गेस्ट के सामने आप इसे डिफरेंट डेकोरेशन से पेश करें। इसके लिए हम लेंगे एक बोतल। बोतल शीशे की भी हो सकती है और प्लास्टिक की भी हो सकती है, लेकिन इस बात का ज़रूर ख्याल रखिएगा कि बोतल खुश्क होनी चाहिए। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे टू टीस्पून इंस्टेंट कॉफ़ी। कॉफ़ी आप कोई भी ले सकते हैं। टू टीस्पून ही हम इसके अंदर शुगर ऐड करेंगे। वन बाय वन रेशो होनी चाहिए कॉफ़ी और शुगर की। ओनली वन टीस्पून हम इसके अंदर हॉट वाटर यूज़ करेंगे। हॉट वाटर हमने इसके अंदर ज़्यादा यूज़ नहीं करना क्योंकि शुगर भी पानी छोड़ती है। बोतल को कैप लगा के उसे हम बीट करना शुरू करेंगे। डेढ़ दो मिनट के बाद ही ये कलर चेंज करना शुरू हो गया, लेकिन दोबारा से बीट करें। हम कॉफ़ी को जितने ज़्यादा बीट करेंगे हमारी कॉफ़ी इतनी ज़्यादा मज़े की और क्रीमी बनती है। ये ऑलमोस्ट मुझे सात से आठ मिनट लगे हैं कॉफ़ी को बीट करते हुए और ये हमारी कॉफ़ी तैयार है। अब हम एक कप लेंगे और उसके अंदर तकरीबन वन टीस्पून कॉफ़ी ऐड करेंगे। ये तकरीबन मैंने वन टीस्पून ही कॉफ़ी ऐड की है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे हॉट मिल्क, जो हमने पहले से बॉईल किया हुआ है। मिल्क हमने एक साइड से और थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है। ये देखें, एक तरफ पे हमारा मिल्क है और दूसरी तरफ पे हमारी कॉफ़ी है। ये ये हमारी कॉफ़ी की डेकोर बहुत ही प्यारी लग रही है। आप इस तरीके से भी गेस्ट को सर्व कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा गेस्ट आएँ तो दो तीन तरीक़ों से सर्व ज़रूर करना चाहिए। चलें अब हम आपको सेकंड वे से सर्व करने का तरीका दिखाते हैं। सेकंड वे में हमारी बोतल के अंदर जो बाकी कॉफ़ी बची हुई थी उसे हमने कॉफ़ी के ऊपर अच्छे से स्प्रेड करना है। कॉफ़ी मिक्सचर को हमने अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। कुछ हमारे गेस्ट आते हैं, उन्हें कॉफ़ी का मिक्सचर ज़्यादा पसंद होता है, या हमारे घर में भी हमारे बहन भाई या उनमें से कोई एक को कॉफ़ी ज़्यादा पसंद होती है और उन्हें कॉफ़ी का मिक्सचर जितना ज़्यादा डाला जाए उन्हें ज़्यादा मज़ा देता है, तो उनके लिए ये कॉफ़ी बेस्ट है। आप उन्हें ये कॉफ़ी डेकोर करके दे सकते हैं। आपके गेस्ट या बहन भाई बहुत खुश होंगे क्योंकि इसके अंदर जितनी ज़्यादा हम कॉफ़ी ऐड करेंगे वो उतनी ज़्यादा क्रीमी होती जाती है। आगे चल के मैं आपको ये मिक्स करके दिखाती हूँ कि ये हमारी कॉफ़ी कितनी ही क्रीमी होने वाली है। ये आहिस्ता आहिस्ता मैंने इसे मिक्स करना शुरू कर दिया है। फुल हमारी कॉफ़ी क्रीमी है और इसके ऊपर जो मौजूद कॉफ़ी का मिक्सचर है वो वो भी बहुत ही ज़्यादा मज़े का है। जैसे जैसे मैं इसे मिक्स करूँगी आपको इसकी क्रीमी स्ट्रक्चर प्रोमिनेंट होती हुई नज़र आएगी।
इसे हम स्लोली मिक्स करेंगे ताकि इसके ऊपर वाला कॉफ़ी का मिक्सचर और नीचे जो हमने वन टीस्पून कॉफ़ी का मिक्सचर डाला था दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएं। चलें अब मैं आपको इसकी क्रीमी स्ट्रक्चर दिखाती हूँ। ये देखिए हमारी कॉफ़ी कितनी ज़्यादा क्रीमी हो गई है और इसकी लुक भी बहुत ही ज़्यादा मज़े की आई है। आप इस स्टाइल में भी अपने गेस्ट को सर्व करके दे सकते हैं। आप इस गर्म कॉफ़ी को ठंडी ठंडी सर्दी में ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए और आपको कॉफ़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा यमी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कल मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।